माइ टाइम चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें दोस्तो आज मैं पूछूंगा आपसे उन सवालों को जो पूछे जाते हैं UPSC के इंटर्व्यू में IAS के इंटर्व्यू में और IPS के इंटर्व्यू में दोस्तो हर सवाल का जवाब देने के लिए आपके पास होंगे पूरे 5 सेकंड तो बढ़ते हैं आगे अपने पहले सवाल की ओर सवाल नंबर 1 ऐसी कौन सी जगा है जहां कुवारे लड़की लड़के बिल्कुल भी नहीं जा सकते दोस्तो अगर आप किसी भी सवाल का जवाब पहले से जानते हों तो अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा दोस्तो इसका सही जवाब है ससुराल में सवाल नमबर दो एक अंतरिक्ष सूट को बनाने में कितने एक डॉलर तक खर्च हो जाते हैं क्या आप बता सकते हैं दोस्तो एक अंतरिक्ष सूट को बनाने में एक मिलियन डॉलर करीबं 84 करोड रुपे खर्च होते हैं सवाल नमबर तीन RDX की फुल फॉर्म क्या होती है? दोस्तो RDX की फुल फॉर्म रिसर्च डिपार्टमेंट एक्स्पलोजिव होती है और दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्ट्राइब नहीं किया है तो रोज एक नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सबस्क्राइब करने और साथ में बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें सवाल नमबर चार ऐसा कौन सा खाद्यप्रदार्थ है जो हजार साल तक रखने पर भी कभी खराब नहीं होता? दोस्तों शहद अगर शुद्ध हो तो इसे आप एक हजार साल तक भी रख लें तो यह खराब नहीं होगा सवाल नमबर पांच भारत के किस राज्य में शादी करने के लिए लड़कों को अलग अलग लड़कियों के साथ सम्भोग करना पड़ता है? दोस्तों अगर आप इसका सही जवाब पहले से जानते हों तो अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को जरूर दबाईएगा दोस्तों राजस्तान और गुजरात के कुछ हिस्सों में गरासिया जनजाती निवास करती है इस गरासिया जनजाती में शादी से पहले मा बनने का रिवाज है इस गरासिया जनजाती के युवा पहले लिविन रिलेशन्शिप में रहते हैं और बच्चे पैदा होने के बाद ही उनकी शादी करवाई जाती है और अगर लिविन में रहने के बाद भी उनके बच्चे नहीं होते तो वह अलग हो जाते हैं और फिर किसी और के साथ लिविन में रहकर बच्चे पैदा करने की कोशिश करते हैं और ये कोशिश जब तक जारी रहती है तब तक की वह किसी बच्चे को जनम ना दे दें तो दोस्तों यह जंगाती राजिस्थान के उद्यपूर, सिरोही और पाली में पाई जाती है तो दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक और शेर प्लीज जरूर करियेगा थेंक्यू दोस्तों